मौसम के साथ ही कोरोना के लक्षण ने भी करवट ले ली है। वर्तमान में जिस तरह मौसम बदलता है, उसी तरह कोरोना के लक्षण भी बदल गए हैं। पिछले कुछ दिनों में जो मरीज सामने आए हैं, अधिकतर में बुखार के लक्षण न के बराबर है। हालांकि सर्दी खांसी के मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है, जिससे साफ है कि सर्दी खांसी वाले मरीजों को सावधान रहने की जरूरत है। शहर में करीब 60 से 70 प्रतिशत मरीज ऐसे मिले हैं जिन्हें बुखार नहीं था। इससे साफ है कि सर्दी खांसी वाले मरीजों को सावधान रहने की जरूरत है। अगर बुखार नहीं भी है तो एहतियात तौर पर अपनी जांच जरूर करा ले। दूसरी लहर की आशंका के चलते प्रशासन ने भी जांच पर जोर देना शुरू कर दिया है। धीरे धीरे जांच की संख्या भी बढ़ाई जा रही है। रोजाना करीब 300 से 500 के बीच नए संक्रमित मिल रहे हैं। यह आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। इसमें रोजाना करीब 150 से ज्यादा मरीज मेडिकल अस्पताल में भर्ती हो रहे हैं। साथ ही करीब 100 मरीज मेयो अस्पताल में भर्ती किए जा रहे हैं। करीब 60 से 70 प्रतिशत मरीजों में बुखार के लक्षण नहीं है। मरीजों को केवल सर्दी खांसी के लक्षण अधिक नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही जांच करने पर करीब 10 प्रतिशत मरीजों के फेफड़े में संक्रमण की समस्या है।